प्रणाम दिवियो और सजन आज एक छोटा बच्चा की कहाने लेकर आए हैं लेकिन वो छोटा बच्चा ही कुछ इनसान की जिन्देगी में परिवर्तन कर दिया ऐसी मैंने जब लेक्चर के लिए स्टेज में आते हैं मेरे जिन्देगी में कम से कम पाँच हजार से भी जादा मैंने कॉनफरेंस की है पांच हजार से भी जादा इतना stage show खाली हमारे बंगाल नहीं, खाली हमारे हिंदुस्तान नहीं वलकि जब UA से थे, वहां भी lecture दिये हुए हैं बहुत सारे fan follower भी हो गए थे अभी भी करता हूँ lockdown के ये situation के pandemic situation के वावजूद अभी बंद है हमारे मित्र जो सुन रहा है यूटूब में बहुत सारे समित्र हैं जो हमारे live show देख चुके हैं क्यों आते हैं? आमने सामने बाते करने के लिए येस आमने सामने इंसान के साथ जब बाते होते रहते हैं तो बहुत सारे प्रश्ण की उत्तर मतलब solution निकल आते हैं एक प्रश्ण का solution हजारों जिंदेगी में समझ्चा के हल पर देते हैं नरम होने से नहीं चलेगा आप नरम हो जाएंगे आप पर जदा दवाओ आएंगे ये हमारे समाज के नियाहते हैं इसलिए आपको कम से कम सक्त रहें नहीं मैं ये नहीं कह रहे हूँ कि कठिने से बात किजी ये सब के साथ गंभी रहे कम बाते कीजिए, दूर रहिए, अपना स्टेटास बने के रहिए, नहीं, लेकिन दीड़ता रहिए, रखना पड़ेगा अपने मान पर, ये दीड़ता, जब नरम हो जाएंगे, आप सिधा खड़ा हो नहीं पाएंगे, आपको कोई ना कोई आखे दवा के रहाएं, कील लेख तो एक दिवार पे फोटो लगा रहा है कोई बंदा, दाम दाम से वो हतोड़ा मार रहा है, मारा है, लेकिन कील जब नरम रहता है कभी-कभी, तो टेरा हो जाता है, टेरा हो जाने के बाद उसको छोड़ देते हैं, फिर दूसरा कील, फिर उसमें मार रहा है, मार रहा है, फ जो सिधा जाएगा दिवर के अंदर, उसके पर जादा दबावाएगा, जादा ठोकेगा उसको ठोक ठोक के ठोक ठोक के दिवर के अंदर, मतलब आप जादा सिधा इंसान होंगे तो आप पर जादा ठोकने के लिए आ जाएगा इंसान आपकी समाज से, इसलिए आपको आपको चुटकारा मिल जाएगा ज्यादा सिधा रहेंगे तो आपको ज्यादा पीट पीट के ठोक ठोक के दिवर के अंदर आप हिल नहीं पाएंगे आपको हिलने का जगा नहीं छोड़ेंगे हमारे समाज अभी आप कहेंगे ने सार मुझसे नहीं होगा मैं नहीं कर पाऊंगा मैं बहुत भायवीत होता है मुझसे यह नहीं होगा ऐसे करने से नहीं चलेगा आपको मन को दिड़ता बनाना होगा इतना सिधा आदमी सिधा मन की आदमी रहेंगे तो आप जी नहीं पाएंगे आपको कही नहीं कहीं से इतना बादा भी पत्याने वाले हैं कि आपको जीना हरा हो जागा नहीं नहीं कर पाऊँगा मैं नहीं कर पाऊँगा ऐसा मत कहीं यह नो शब्द छोड़ दीज़े आप कर सकते हैं आपको करना चाहिए चली एक छोटा फीर कहानी सुनाते हैं एक छोटा बच्शत उसका ममी पापा को लेकर चीडिया घर में गय था चीडिया घर में क्यों जाते हैं ऐसा कुछ जनवार देखने के लिए जो अक्सर नहीं मिलते हैं हमारे नजर्म के साथ वह कुटा बिल्ली गाई भैस देखने के लिए कोई नहीं जाते हैं है न वह शेहर देखने के लिए जाते हैं जो जंगल के अंदर रहते हैं बड़ा-बड़ा हाथी देखने के लिए जाते हैं, कईवी पाइथन देखने के लिए जाते हैं, जलहस्ती, हिपोपॉटेमा, सुंदर-सुंदर, बर्ड्स, पक्षी, भालू, ये सब देखने के लिए जाते हैं, क्योंकि ये हमारे आजू-बाजू में नहीं मिलते हैं, यहा में गाई भैस होता, कुत बिली रहता तो आप टिकीट खरित कर बंदर जाते थे, नहीं जाते थे, हैमिली को लेकर छुट्टी मनाने के लिए जाते थे, नहीं जाते, क्योंकि वहाँ इसा कुछ खुंखार जनवार है, जो अक्सर नजर में रहते, टिबी में आते है, डिस्को आति समने गाएं, सब, शेर देखने के बाद, टाईगर देखने के बाद, भालू देख लिया, अब हाथी का सामने आएं, हाथी को दिखने के बाद ही, छोटा पंच साल की बच्चा, चीक उठा, पपा, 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 ये हाथी का पैर में जंजीर क्यों बंदा हुआ है, आपने तो कहानी में सुनाया था मुझे कि हाथी का शरीन में बहुत ताकत है पापा, वो पेर को उठा के फेक सकता है, घर तोड़ सकता है, और यहां इतना पतला सा जंजीर है उसका पेर में, वो तोड़ नहीं सकता है पापा। पापा तो दिमाग फीर खराब होने लेगा, हर घर में पांस साल की बच्चा एक एक दिन में दो हजार सबाल पुछते हैं उसका मामी पापा से, यह बच्चे का आदत है, तो पापा घूसा से फिर कहा, देगो बेटा, यह हाति मेरा नहीं, मैंने खरीदा नहीं, इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं, इसलिए मत पूछो बेटा मुझे, तुम्हें काम करूँ है, माउट अंकल बैटा हुआ है, माउट अंकल के पास जाओ, और जाके पूछो, क अच्छा पापा ने कहानी में बता था कि हाती का शरीन में बहुत ताकत होता है ये पेड़ तोड़ सकता है घर तोड़ सकता है दिबार तोड़ सकता है ये जंजीर क्यों नहीं तोड़ पाया महुत अंकल तो महुत अंकल हस दिया बेटा बहुत मज़ेदार सवाल पूछ लिय बेटा आज, किसी ने नहीं पूचा ये सवाल आज था, तो मैंने तुमको बता रहा हूँ जरा ध्यान से सुनो बेटा, ये हाथी को जब मैं छोटा उमर में लाया था, तो बहुत छोटा था, एक साल का बच्चे का पायर में मैं कपड़े का जंजीर जैसा बना के मैंने होता गया, फिर उसका पायर का कपड़े छोड़ कर रसी से बांग दिया, फिर रसी बड़ा होता गया, और भी बड़ा हो गया, अब रसी खोल कर मैंने अभी लोहे का जंजीर बांद दिया, जब ये छोटा था, तब वो छोटा हां थी, बहुत कोशिश किया, वो रसी तोड करने के लिए लेकिन नहीं तोड़ पाया तो कुछ साल तक ऐसा कोशिस करते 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 जब देखा कि रोजी मैं नाकाम हो रहा हूँ अभी उमर बढ़ जाने का बड़ा हो जाने के बाद यहां थी तब भी यह कोशिस नहीं और कोशिस नहीं करते हैं क्योंकि उनको पता लग गया कि मैं नाकाम हो जाओंगा मैं नहीं कर पाओंगा मेरे वस की बात नहीं यह जंजीर तोड़ना लेकिन वो एक बार कोशिस करे तो पूरा पेड़ के साथ उठा के फेख सकता है जैसा हर इनसान की आदत है कौप एक बार कोशिस किया तक अब अपने आज भी आपने नहीं हुआ था था आज की अब सोच रहे हैं कि नहीं और कोशिस नहीं करेंगे मेरे बस की बात नहीं तब नहीं हुआ था अभी भी नहीं हुआ ये आदत ठीक नहीं है कभी अपका जिन्देगी में कोई चीज नहीं हो पाया था साइद कुछ पावंदी था इसलिए नहीं हो लेकिन आज क्यों नहीं कोशिश करते हैं आज भी आप कहे रहें कि नहीं है मैं नहीं कर पाऊंगा मेरे बस की बात नहीं है मैंने कोशिश किया था तब नहीं हुआ था अभी भी नहीं होगा मेरा सोच के बाहर है ये करना मेरे बस की बात नहीं है ऐसा क्यों है हाथी जैसा सोचिए मा इंसान जैसा सोचिए तब ही तो हम लोग इंसान है यह जंगल की पशु के साथ इंसान की फरक क्या है कभी पूछा है यह इसलिए है कि इंसान जो सोच सकता है वो कर सकता है और जानवर हली सोच सकता है कर नहीं सकता है यही फरक है हम लोग जो सोचेंगे वो कर सकते हैं तो दोस्तों सोच जब लिया कर ड़िया देखिए इसमें जिंदेगी का परिवर्दन जरूर आजिए होना ही है जरा सोच के तो देखिए सोचने का मतलब आधा हो गया करना चालू करेंगे तो पूरा हो ही गया तो क्यूं ये जिन्देगी में नहीं कर पाऊंगा नहीं होगा मेरे बस की बात नहीं ये नो शब्द जिन्देगी से हटाई आपका जिंदेगी का डिक्सिनारी में नो शब्द मत रखे अगर रखना है नो शब्द का अर्थ नो अपर्चूनिटी रखे अगर रखना है तो नो शब्द का अर्थ नीउ अपर्चूनिटी रखे तो भी देखिएगा जिन्देगी में परिबर्तन खुशी है तो दोस्तों दिभी और सजनो मुझे जाना पड़ेगा विदा लेना पड़ेगा आज के लिए प्रनाव